ओम नमः शिवाय, जय माता दी, राधे राधे सभी को स्वागत है आपका मेरे इस नए वीडियो में। मैं हूं आपके साथ स्मिता तिवारी। हिंदू धर्म में पूर्णिमा तिथि का बहुत महत्व होता है। इस दिन माता लक्ष्मी की पूजा करने से साधक को शुभ फल की प्राप्ति होती है। इस दिन चंद्रदेव की पूजा का भी विधान है। ऐसा माना जाता है कि पूर्णिमा के दिन सकारात्मक ऊर्जा इनसे निकलती है। इससे चारों तरफ शुद्ध वातावरण बनता है। मार्गशीर्ष माह हिंदू कैलेंडर का नौवां महीना होता है। ज्योतिष शास्त्र में इस महीने को बहुत ही शुभ माना जाता है। यह महीना भगवान कृष्ण का प्रिय है। इस शुभ माह में लक्ष्मी माता के साथ भगवान कृष्ण की उपासना की जाती है। पौराणिक मान्यताओं के अनुसार मार्गशीर्ष माह से ही सतयुग काल की शुरुआत हुई थी। इस माह में आने वाली पूर्णिमा का विशेष महत्व होता है, जिसे मार्गशीर्ष पूर्णिमा और अगहन पूर्णिमा भी कहा जाता है। मार्गशीर्ष पूर्णिमा के दिन स्नान, दान और तप का विशेष महत्व होता है। इस दिन हरिद्वार, बनारस, मथुरा और प्रयागराज आदि जगहों पर दूर दूर से लोग पवित्र नदियों में स्नान और तप करने के लिए आते हैं। तो आइए जानते हैं इस वीडियो में कि मार्गशीर्ष पूर्णिमा की तिथि कौन सी रहने वाली है, स्नान दान का शुभ समय क्या रहने वाला है, मार्गशीर्ष पूर्णिमा का महत्व क्या होता है, इसकी पूजा की विधि कैसी करनी चाहिए, साथ ही मार्गशीर्ष पूर्णिमा का व्रत करने के लिए कौन से नियमों का पालन करना चाहिए और मार्गशीर्ष पूर्णिमा का व्रत करने से हमें किन चीज़ों का लाभ होता है, यह सारी जानकारी इस वीडियो में जानेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक ज़रूर देखिएगा, वीडियो को स्किप करके बिल्कुल भी मत देखिएगा। और जो भी हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो को लाइक भी कर लीजिए और कमेंट्स बॉक्स में ओम नमः शिवाय ज़रूर लिख दीजिए। तो चलिए वीडियो की शुरुआत करते हैं। तो सबसे पहले मार्गशीर्ष पूर्णिमा की तिथि और स्नान दान का समय जान लेते हैं। पंचांग के अनुसार मार्गशीर्ष माह के शुक्ल पक्ष की पूर्णिमा तिथि 26 दिसंबर दिन मंगलवार को सुबह पाँच बजकर छियालीस मिनट पर शुरू होंगी। यह तिथि अगले दिन 27 दिसंबर 2023 दिन बुधवार को सुबह छह बजकर दो मिनट तक मान्य है। उदया तिथि और चंद्र उदय समय के आधार पर मार्गशीर्ष पूर्णिमा 26 दिसंबर दिन मंगलवार को है। उस दिन ही मार्गशीर्ष पूर्णिमा का व्रत और स्नान किया जाएगा। शास्त्रों में बताया गया है कि इस दिन नदी में स्नान, दान, व्रत, पूजा अर्चना करने से साधक को विशेष फल की प्राप्ति होती है। तो चलिए स्नान दान का समय जानते हैं। मार्गशीर्ष पूर्णिमा के दिन स्नान और दान का कार्यक्रम ब्रह्मा मुहूर्त से प्रारंभ हो जाएगा। उस दिन ब्रह्मा मुहूर्त सुबह पाँच बजकर बाईस मिनट से सुबह छह बजकर सत्रह मिनट तक है। इस समय के अलावा आप सुबह नौ बजकर सैंतालीस मिनट से दोपहर एक बजकर उनचालीस मिनट के मध्य भी स्नान दान और पूजा पाठ कर सकते हैं। तो इस तरीके से मार्गशीर्ष पूर्णिमा की तिथि और स्नान दान का समय रहेगा। तो चलिए मार्गशीर्ष पूर्णिमा का महत्व क्या होता है वह जानते हैं। मार्गशीर्ष पूर्णिमा के दिन भगवान विष्णु की पूजा प्राप्त करने के लिए कुछ काम करना उपयोगी होता है। इस दिन तुलसी की जड़ की मिट्टी से पवित्र नदी, सरोवर या कुंड में स्नान करने से भगवान विष्णु का आशीर्वाद मिलता है। माना जाता है कि इस दिन किए जाने वाले दान का फल अन्य पूर्णिमा की तुलना में 32 गुना अधिक मिलता है।
यही वजह है कि इस पूर्णिमा को बत्तीसी पूर्णिमा भी कहा जाता है। मार्गशीर्ष पूर्णिमा के दिन भगवान सत्यनारायण की पूजा करना या कथा सुनना बहुत फलदायी होता है। इस दिन गरीबों व ब्राह्मणों को भोजन और दान दक्षिणा देने से भगवान विष्णु प्रसन्न होते हैं और सारी मनोकामनाएं हमारी पूर्ण करते हैं। तो इस तरीके से मार्गशीर्ष पूर्णिमा का महत्व होता है। तो चलिए अब मार्गशीर्ष पूर्णिमा की पूजा की विधि जानते हैं। हिंदू धर्म में मार्गशीर्ष पूर्णिमा एक शुभ दिन है जो मार्गशीर्ष के महीने में मनाई जाती है। ऐसा माना जाता है कि इस दिन पूजा करने से देवताओं से सुख, समृद्धि और आशीर्वाद मिल सकता है। तो इस दिन आपको मार्गशीर्ष पूर्णिमा की पूजा इस तरीके से करनी चाहिए। सबसे पहले स्नान करने के बाद पूजा के लिए स्वच्छ और पवित्र स्थान का चुनाव करें। इसके बाद एक चौकी पर एक साफ सफेद कपड़ा रखें और उसे फूलों, रंगोली और अन्य सजावट के सामान से सजाएं। चौकी पर भगवान विष्णु या भगवान कृष्ण की मूर्ति या तस्वीर स्थापित करें। इसके बाद भगवान के सामने दिया अगरबत्ती जलाएं। दीपक जलाने के बाद भगवान को जल, दूध और शहद अन्य मिठाइयाँ अर्पित करें। भगवान को प्रसन्न करने और उनका आशीर्वाद लेने के लिए विष्णु सहस्त्र नाम या कृष्ण मंत्र का पाठ करें। आप मार्गशीर्ष पूर्णिमा व्रत कथा का पाठ भी कर सकते हैं। पूजा समाप्त करने के बाद अपने परिवार के सदस्यों और मेहमानों को प्रसाद दें। मार्गशीर्ष पूर्णिमा पर भक्ति भाव के साथ पूजा करके आप भगवान विष्णु या भगवान कृष्ण का आशीर्वाद प्राप्त कर सकते हैं और अपने जीवन में शांति और समृद्धि ला सकते हैं। साथ ही भगवान के सामने व्रत का संकल्प लें। तो इस तरीके से आप मार्गशीर्ष पूर्णिमा की पूजा की विधि करें। तो चलिए मार्गशीर्ष पूर्णिमा का व्रत करने के कुछ नियम होते हैं, उसे जान लेते हैं। पूर्णिमा के दिन भक्त सुबह जल्दी उठे, किसी पवित्र नदी में डुबकी अवश्य लगाए, भगवान विष्णु की उपासना करें। पूर्णिमा के लिए कोई विशेष पूजा प्रक्रिया नहीं है। इस दिन सत्यनारायण पूजा करने का भी विधान है। इस शुभ दिन पर लोग उपवास रखते हैं। इस दिन सात्विक भोजन का ही सेवन करें। इस दिन के व्रत की शुरुआत सूर्य उदय के साथ होती है और चंद्रमा के दर्शन के बाद समाप्त होती है। इस शुभ दिन पर पूर्ण चंद्रमा का दर्शन करना बहुत ही शुभ माना जाता है। तो इन नियमों का पालन आप पूर्णिमा का व्रत करने के लिए जरूर करिए। तो चलिए मार्गशीर्ष पूर्णिमा का व्रत करने से हमें किन चीज़ों का लाभ होता है वह जान लेते हैं। हिंदू धर्म में मार्गशीर्ष पूर्णिमा एक शुभ दिन है जो मार्गशीर्ष के महीने में आती है। ऐसा माना जाता है कि इस दिन व्रत करने से भक्तों को कई तरह के लाभ मिलते हैं। मार्गशीर्ष पूर्णिमा के व्रत के कुछ लाभ इस प्रकार हैं। पूर्णिमा व्रत शरीर और मन को शुद्ध करने में मदद करता है। यह मन को शांत करने और मानसिक स्पष्टता को बढ़ावा देने में भी मदद करता है। मार्गशीर्ष पूर्णिमा पर उपवास आध्यात्मिक जागृति उत्पन्न कर सकता है और भगवान के साथ आध्यात्मिक संबंधों को गहरा करने में मदद करता है। ऐसा माना जाता है कि उपवास व्यक्ति की एकाग्रता और ईश्वर के प्रति समर्पण को बढ़ाने में मदद करता है। पूर्णिमा का व्रत करने से सौभाग्य और ईश्वर का आशीर्वाद प्राप्त होता है। कहा जाता है कि व्रत करने से बाधाएं दूर होती है और जीवन में सफलता और समृद्धि आती है।
उपवास करने से जातक के पाचन तंत्र में सुधार भी होता है। यह सूजन, कब्ज और अन्य पाचन संबंधी समस्याओं को कम करने में मदद करता है। माना जाता है कि उपवास प्रतिरक्षा प्रणाली को बढ़ावा देने और शरीर को स्वस्थ करने में मदद करता है। मार्गशीर्ष पूर्णिमा का व्रत आत्मनियंत्रण बढ़ाने में मदद करता है। यह अनुशासन और आत्मसंयम की भावना विकसित करने में मदद कर सकता है। तो इस तरीके से आप मार्गशीर्ष पूर्णिमा का व्रत जरूर करिए, जिससे आपको यह सारे लाभों की प्राप्ति हो। तो आज की वीडियो में हमने आपको मार्गशीर्ष पूर्णिमा की संपूर्ण जानकारी दे दी है, जो आपके बहुत काम आएंगी। तो आज का वीडियो यही समाप्त होता है। तो जो भी हमारे चैनल पर नए हैं, पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और इस वीडियो को लाइक भी कर लीजिए और अपने परिजनों में इस वीडियो को शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिए। हमारे चैनल पे ऐसी वीडियो आती हैं। मिलते हैं अगले ऐसी किसी और वीडियो में। ओम नमः शिवाय।